आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं progesterone कैप्सूल के बारे में। Progesterone कैप्सूल अलग-अलग एमजी में अवेलेबल होते हैं, जैसे कि 100, 200, 300, 400, 400 तक ये अवेलेबल होते हैं। बहुत सारे पेशेंट का सवाल आता है कि मैडम हमको progesterone के कैप्सूल क्यों दिए हैं, इसका क्या काम होता है, इसके बारे में हमको संपूर्ण जानकारी चाहिए। तो progesterone, अ, कैप्सूल कब कब कौन सी कंडीशन में आपको यूज़, अ, करने के लिए डॉक्टर देते हैं, इसके क्या बेनिफिट होते हैं, क्या साइड इफेक्ट होते हैं, इसी के बारे में आज हम डिटेल में जानेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। Progesterone कैप्सूल बहुत सारी ऐसी कंडीशन होती है जब डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। जब भी एक फीमेल बॉडी में यानी कि महिला के शरीर में अगर progesterone हार्मोन्स की कमी हो रही है तो progesterone हार्मोन्स का अलग से सपोर्ट दे करके उसकी वजह से जो प्रॉब्लम हो रही है उसको हम ठीक कर सकते हैं। जैसे कि हम सबसे फर्स्ट में बात करते हैं प्रेगनेंसी के दौरान progesterone कैप्सूल महिलाओं को क्यों दिए जाते हैं। वो इसलिए दिए जाते हैं कि हमारी प्रेगनेंसी को कंटिन्यू करने के लिए 9 महीने तक progesterone हार्मोन्स का लेवल बॉडी में बराबर होना चाहिए, कम नहीं होना चाहिए। अगर progesterone हार्मोन्स का लेवल कम हो जाता है तो सर्विक्स ओपन होने का डर रहता है, यानी कि बच्चेदानी खुल जाती है। उसके बाद में महिला को पेट में दर्द होता है, कमर में दर्द होता है। जो हमारी प्रेगनेंसी यानी कि जो हमारा बेबी ग्रोथ कर रहा है वो बाहर आ जाता है, यानी कि एबॉर्शन होने का खतरा रहता है। तो ऐसी कोई कंडीशन ना बने, इसीलिए डॉक्टर 7, 8, 9 महीने तक भी progesterone के कैप्सूल, इंजेक्शन भी या टैबलेट्स भी पेशेंट को रिकमेंड करते हैं। इंजेक्शन में, अ, 250 एंड 500 एमजी का इंजेक्शन आता है और टैबलेट 100, 200, 300 और 400 एमजी तक ये मार्केट में अवेलेबल होती है। ये दोनों ही फॉर्म में अवेलेबल होती है, टैबलेट एंड कैप्सूल, और इंजेक्शन भी मार्केट में अवेलेबल होता है। अगर इंजेक्शन के बारे में हम बात करें तो 250 एमजी का इंजेक्शन वीकली लगाया जाता है और अगर 500 की बात करें तो ये आपको 2 वीक में एक बार लगाया जाता है, यानी कि हर 14वें दिन पे आपको इंजेक्शन लगवाना होता है। साथ में सपोर्ट के लिए आपको टैबलेट या कैप्सूल भी डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। वो इसीलिए करते हैं प्रेगनेंसी में कि हमारी प्रेगनेंसी डिस्कनेक्ट ना हो, जल्दी डिलीवरी ना हो, इसीलिए उसको हमारी प्रेगनेंसी को बराबर बनाए रखने के लिए 9 महीने तक ये सफ़र पूरा करने के लिए डॉक्टर progesterone के कैप्सूल इंजेक्शन का सपोर्ट आपको देते हैं। ओके, अब अगर कोई महिला प्रेग्नेंट नहीं है, कोई लड़कियां है, तो उनको क्यों दिया जाता है? तो महिला को ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है जिसको ठीक करने के लिए डॉक्टर आपको progesterone के कैप्सूल दे सकते हैं। अब महिलाओं को जैसे मीनोपोजल कंडीशन आ जाती है, उस दौरान अगर progesterone हार्मोन्स की कमी हो रही है तब भी डॉक्टर आपको इसको लेने के लिए प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। दूसरी कंडीशन होती है डीयूबी, यानी कि डिसफंक्शन यूटेराइन ब्लीडिंग। इसका मतलब होता है कि महिलाओं के पीरियड्स बिगड़ गए हैं, पीरियड साइकिल बिगड़ गई है, कभी 8 दिन में आ रहे, कभी 15 दिन में आ रहे, और आ रहे तो स्टॉप नहीं हो रहे, कंटिन्यू चल रहे हैं, यानी कि 10 दिन हो गए, 12 दिन हो गए, ब्लीडिंग होते होते 15 दिन हो गए। तो ऐसी कंडीशन में भी progesterone हार्मोन्स का सपोर्ट देकर के ब्लीडिंग को रोका जा सकता है। तो डीयूबी की कंडीशन में भी डॉक्टर आपको आपकी एज, हेल्थ के अकॉर्डिंग आपको, अ, progesterone के कैप्सूल प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। इसके बाद में तीसरा कारण आता है कि महिला को कहीं progesterone की कमी तो नहीं हो रही है। हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कि progesterone हार्मोन्स की कमी के क्या-क्या लक्षण होते हैं। जब भी महिलाओं को progesterone हार्मोन्स की बॉडी में कमी हो जाती है तो हमारी पीरियड साइकिल इनरेगुलर हो जाती है, पीरियड्स बार-बार आने लग जाते हैं, किसी को कंसीव नहीं होता है, किसी की प्रेगनेंसी यानी कि बार-बार एबॉर्शन हो जाता है। तो ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स महिलाओं को होने लगती है। इसके बाद में कई बार जैसे एमिनोरिया में भी हम इसका यूज़ करते हैं। एमिनोरिया का मतलब होता है एब्सेंस ऑफ पीरियड्स, मतलब आपके पीरियड्स एब्सेंट हो गए हैं, पीरियड्स नहीं आ रहे, डेढ़ दो महीने हो गए, प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखा तो नेगेटिव आ रहा है, तो ऐसी कंडीशन में भी डॉक्टर पीरियड्स लाने के लिए आपको यह कैप्सूल या टैबलेट रिकमेंड कर सकते हैं। इसके बाद में कई बार डॉक्टर गर्भ निरोधक के रूप में भी आपको ये कैप्सूल वेजाइनली इंसर्ट करने के लिए बोल सकते हैं, या वो कंडीशन पे डिपेंड करता है कि आपको डॉक्टर किस चीज़ के लिए दे रहे, किस रूट से दे रहे। डॉक्टर जब भी देंगे तो आपको ज़रूर समझाएंगे। वेजाइनली अलग आते हैं और ओरली खाने के लिए अलग आते हैं और इंजेक्शन अलग आते हैं। ओके, इसके बाद में कई बार प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम यानी कि पीएमएस के जो सिम्टम्स होते हैं उसको ठीक करने के लिए भी डॉक्टर आपको इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। इसकी क्वांटिटी के बारे में अगर हम बात करें तो एक कैप्सूल पर डे आपको डॉक्टर दे सकते हैं। वो आपकी कंडीशन पे डिपेंड करता है कि आपको कितनी आवश्यकता है, कितने लंबे समय तक आपको दे सकते हैं, तो ये भी आपकी डिजीज़ पे डिपेंड करता है। 7 दिन, 15 दिन, 20 दिन, 1 महीना, 2 महीना, 3 महीना, पर बीच में गैप जरूर होता है। पर प्रेगनेंसी में अगर आपको दे रहे हैं तो कंटिन्यू आपको 9 मंथ तक दे सकते हैं।
और आजकल खान पान ऐसा हो गया कि हर एक महिला की बच्चेदानी कमज़ोर हो गई, हार्मोन्स की कमी हो रही है, तो इस कारण से प्रेगनेंसी में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स का सपोर्ट देना बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। अगर प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स का सपोर्ट नहीं दिया जाएगा तो प्रीमैच्योर डिलीवरी हो जाएगी महिलाओं की। इसीलिए वो समस्या से बचने के लिए डॉक्टर आपको गर्भावस्था के दौरान इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। आशा करती हूँ इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके सारे डाउट्स क्लियर कर पाई हूँ।